नमस्ते बच्चों तो हमने class 8 का science का unit number 10 cell and cell organally जो है वो start क्या था तो हमने बहुत सारी चीजे देखी आज हम इसमें देखने वाले previous इसमें हमने क्या देखा कि फेल होता है इसके अंदर जो organs present होते हैं जैसे हमारी body है हमारे body मैंने बोला है हार टेक्ड्नी है हमारी ठीक है उसी प्रकार जो जो और व्लखेल होते हैं अब देखें अरेकल को सब्यूनित होता है मुंझेलिय को ल tellement शर्ण के उसको प्रकार सिल गांदर जो प्रेशिट है उनका सिर्ण होता है और उसका है तक से हुआ कर से नंदर यह और यह उनकोविन इसे नोट है जैसे ऑमने बोलता है जिसको ऑपनी से यह किसो नोटिनम्रेन होती शिक नुकलियस को नहीं होती है यूप्र क्णो क्लोरोडेंट छोडब ये बाकी जितनी भी सेल के अंदर और उर्गन है उनको खुद की एक जो है वह मेभरेन होती है ठीक है और हम इसको कैसे देख सकते है इलीक्ट्रन माइक्रोस्कोप से अब हम बात करेंगे नुकलियस के बारे में नुकलियस क्या है सेल के अंदर नुकलियस प्रेजेंट होता है सिर्फ अगर हम बात करें तो आर बी सी में प्रेजेंट नहीं होता है और प्लाइन की अगर हम बात करें तो सीव सेल्स होते है उसमें नुकलियस प्रेजेंट होता है अब नुकलियस है इसकी डायग्राम निकल है तो simply कैसे करना देखिए है नुकलिस का पर होता है सेल के अंदर होता है तो हम ने बोला थेखिए सबसे पहले यह निकालनार इसको खुद की ऐख लिपोप्रोटिन यहां से कुट्पोर्टीन होती है तो यह मैं बहाँ भी जो substance होता है जिसकी जरूत होती है वो अंदर बाहर जाने के लिए पोर्स होते है सबसे पहले समझ गया कैसे निकालना है दूसरा जैसे cell के अंदर nucleus होता है उसी प्रकार nucleus के अंदर भी nucleus होता है यह हमने निकाल लिया यहाँ पे इसको बोला जाता है nucleus के अंदर जो nucleus है उसको हमने बोला nucleus clear यह हो गया nuclear core होगे newclient indigenous होगया अब यह cell की membrane होती है उसी प्रकार यह वाली कया है nuclear membrane यह वाला चीज हो गया यह वाली भी चीज हो गई और nucleus जाने cell के अंदर जो खुली जगा होता है है लिक्वीड होता है उसका हम साइटोप्लाजम बोलते तो यहां पर छो खुली जगा दिखे रही है आपको इसको न्युक्लिव प्लाजम बोला जाए तो न्युक्लियस के अंदर भी ग्रोंगण स्ट्ट्ट्रेश करके अंदर के हम देखेंगे न्यूक्लियोड प्लस्म atoos यह होगे हमारा स्ट्रक्चर अब इसमें लिखना है दिए हमको इसको अज़र अबज़र करना है तो electron microscope के अंडर ही अबज़र करना बरेंगा देखिए nucleus covered by double layer membrane with small pore अब nucleus जो है वो क्या है double layer membrane से covered है और इसको छोटे-छोटे क्या है small pores है उसके बाद nucleus has one round nucleolus एक nucleolus है round wall like nucleolus है and network of chromatin और इसका chromatin का एक network बना होता है chromatin fiber का अब यह chromatin fiber कैसा होता है thin होता है thread like होता है धागे जैसा structure which condensed to form short three chromosome दीखे यह जो है यह condensed हो जाता है और ऐसा chromosome बनाता है उसके बाद यह chromosome जो है वह cell division के लिए काम आता है यानि इसके बाद DNA उसके बाद जो है वह genes इस प्रकार इसका यानि यह chromosome बनेगा फिर DNA फिर genes बनेगा यानि इसका काम क्या होता है जो हेरीडिटरी material ट्रांसपर है parents to arm spring जैसे किसी को जो है कोई बहुत प्रेंट जो हो बहुत हाइट होते हैं तो बच्चे भी हाइट होते हैं तो यह हेरीडिटरी character जो बच्चे में ट्रांसपर होता है वह इसी से होता है यानि nucleus ही उसमें पार्ट लेता है nucleus के अंदर जो chromatin है वह फिर chromosome में convert होता है फिर DNA फिर gene में convert होता है तो वह काम क्या करता है हेरीडिटरी character जाने function के nucleus के nucleus क्या करता है जितने भी cells के अंदर metabolic activity रोह रहे है जेकिए इतने भी metabolic activity cell के अंदर हो रही है उसको भी control करता है और cell division को भी control करता है यानि एक cell के फिर 200 हो जाएंगे दो से फिर double 4 हो जाएंगे तो यह जो सेल का division हो रहा है यह control करता है तो यह nucleus ही control करता है और it involves the transmission of hereditary character from parents to offspring यानि parents से जो offspring में hereditary character transfer होते है उसको भी जो है इस process में भी यह जो होता है तो nucleus के function समझ में आगे metabolic activity cell division and hereditary character और nucleus के अंदर क्या क्या होता है यह ऐसा है आप अपने मन से भी लिख सकते है कि एक rounded nucleus होता है double layer nuclear membrane होती है chromatin fiber होता है जो फिर chromosome में short three chromosome में convert हो जाता है nuclear pores होता है nuclear plasma होता है यह सारी चीज़ा आपने मन से भी एक बार आपको समझ में आए दो चार बार diagram निकाल के दिखे तो मन से लिख सकते है तो यहाँ पे गाई हमने nucleus को जो है वो covered किया नेक्स इसमें हम endoplasmine reticulum क्या है उसको समझने की कोशिश करेंगे आज का वीडियो हिल्पूल रहा एक लाइक जरूर करना दोस्तों को भी शेयर करना चानल पर ने सब्सक्राइब करना मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए चाहें